हेलो एवरीवन ट्रीव इंगलिस क्लास इज बाहर में स्रिम आपका स्वागत है और दोस्तों एक मैंतपॉर्ण चानकारी इस वीडियो में सभी के लेकर आया हूं जानकारी क्या यह जानने के लिए वीडियो को लास्तक जरूर देखेगा तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को प कि वीडियो को लास्तक जरूर देखेगा तो लीजिए शुरू करते हैं अपने आज की वीडियो तो यहां आप देख सकते हैं आई कोट ने एच्छाशी से मांगा जवाब या चिका जो करता उसको राद दे दी गई है तो यह मैटर क्या है हम जानने की कोशिश करते हैं तो आप मिटा कर पहले डी को उत्तर कर दिया निको मिटा कि उसने फिर सी कर दिया ठीक है और उसके तριह सगस्त का रसा तो ऑसकी पिर Spr accessible सग्दा और और सोज कि सही है उसका मतलब वो डिकिलीब उसको बुलाइग एइस तो नहीं बुलाया गया और इसके पीछे रिजन यह है कि ऐसा कोई नियम था कि दी कोई भी एक और उप्शन को मिटा गी दूसरे उप्शन पर टिक करता है तो फिर उसकी सीट की जांच नहीं की जा सकती इसलिए इसकी भी सीट की जांच नहीं की गी तो इसने फिर कोट केस करता है कि अकिया था तो उसके बाद क्या हुआ यह भी आप देख सकते हैं तो फिर यह का याची ने याची ने आयोग को प्रस्तुति पत्तर देकर आगा क्या कि सवाल नंबर 90 के अंग काट कर उसकी ओमर सीट की जांच कर ले जाए यह उसकी नमर काट दी जाए फिर विववय यह हैं लेकिन आयोग ने अपने नियमू काहाला देकर ओमर्शीटकी जांज ही नहीं की ठीक है फृपर इववश्ता उनिस सो सतरा से है कि यह से जांज नहीं की जा सकती है कि लेकिन फिर बाद में इस नियम को अभी तक चेंज नहीं किया है इस चीज़ को जानकर कोर्ट भी एहरान हुआ आई कोर्ट भी इस चीज़ को लेकर एहरान होता है ठीक है तो यह एक थी इसमें और आगे है अभी तक लागों नहीं 2017 में परदेश सरकार नहीं आई कोर्ट से आगा किया ताकि जिन भरती का प्रिणाम जारी हो चुगा उनमें बदलाव ऐसम होगा है इसलिए उस याची का पर कोई आदेश जारी ना करें अलागे सरकार ने कहा ताकि आगे सभी बरती में नियम में बदलाव कर दिया जाएगा लेकिन तीन साल के बावजुद अंडर्टेकिंग देने के बावजुद यह ववस्ता नहीं बदली है अलागे इसको बदलना था तो फिर याची को क्या फाइदा हुआ याची के लिए सीट रिजरो रखी गई है और यह का गया है कि याची को भी जो साकसातकार है उसमें सा लेटेड है यह जानकारी सभी के साथ में सेयर करनी थी जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बैल आकन को प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे थैंक्स पर वाचिंग थैंक्यो झाल